Hi guys, welcome back to my channel stitching game with jyoti. तो मैं हूँ ज्योति और आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक कुर्ती की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो अगर वीडियो पसंद आती है, हेल्पफुल रहती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कुर्ती को बनाने के लिए यहाँ पर लिया हुआ ये कॉटन का दो मीटर का फैब्रिक। तो यहाँ पर मैं एक मीडियम साइज़ की कुर्ती बनाने वाली हूँ जिसके लिए मुझे दो मीटर फैब्रिक की ज़रूरत है। आप इसे अगर आपका साइज़ बड़ा है तो आप कपड़े को ज़्यादा रख सकते हैं, अगर आपका साइज़ मीडियम में आ जाता है तो आप दो मीटर में ये कुर्ती आराम से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे। कपड़े को फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमें जो मेज़रमेंट लिया है मैंने, वो मैंने बारह इंच लिया हुआ है। रेडी जो मुझे रखना है वो मुझे दस इंच का रखना है, क्योंकि बाकी का जो मुझे है वो मार्जिन छोड़ना है जिससे कि कभी भी लूज़ या फिर फिट करना पड़े तो आराम से हो जाए। एंड उसके बाद यहाँ पर मैं लेंथ नाप लूँगी। लेंथ जो मुझे रखनी है वो रेडी चौदह इंच रखनी है, एक इंच एक्स्ट्रा लिया है मैंने, टोटल पंद्रह इंच। पंद्रह इंच पे निशान लगाने के बाद मैं इसको इस तरीके से पलट दूंगी जिससे हमारा जो फ्रंट एंड बैक दोनों का पार्ट कट के निकल आएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर मैं इसका शोल्डर नाप ले रही हूँ। तो शोल्डर जो मुझे रखना है वो मुझे रखना है सेवन इंच। तो सेवन इंच पे मैंने निशान लगा दिया एंड उसके बाद आमोल साढ़े छः इंच पे मैं निशान लगा के एक बॉक्स बना लूँगी। तो हमारा जो आमोल होगा वो साढ़े छः इंच पे होगा। एंड इसको हम हाथों से अच्छे से गोलाई दे सकते हैं। आप अगर आपके पास फ्रेंच कर्व है तो आप उससे भी कर सकते हैं या फिर आप हाथों से भी अच्छे से इसको गोलाई दे सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर इसके वेस्ट के नाप ले रही हूँ। तो ऊपर मैंने बारह इंच लिया था, नीचे हम दस इंच लेंगे। तो दस इंच से हम इस तरीके से ऊपर मिला देंगे और एक लाइन बना देंगे। ऊपर हम यहाँ पर थोड़ा सा लगभग हाफ इंच का लाइन बना के इसको थोड़ा सा तिरछा कर लेंगे इसके शोल्डर की तरफ से। एंड उसके बाद हमने जहाँ जहाँ पर निशान लगाया है वहाँ से हम इसको कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी बॉडीज काट ली है, यानी कि ऊपर का पार्ट हमने कट कर लिया है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको हल्का कट दे दे रही हूँ। एंड उसके बाद हम इसमें इसका बॉटम का पार्ट निकालेंगे, यानी नीचे का पार्ट निकालेंगे। यहाँ पर हमने दोनों अलग अलग कट करना है। तो जो बाकी का कपड़ा बचा हुआ है हम उसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो फोल्ड करने के बाद हमारा जो मेज़रमेंट है वो इसमें आराम से फिट हो जा रहा है। तो इसके लिए हम सिर्फ इसको डबल फोल्ड करके इसको कट करेंगे। तो इसकी लेंथ मैं यहाँ पर नाप ले रही हूँ। तो टोटल जो लेंथ रखनी है मुझे रेडी वो थर्टी रखनी है। एंड यहाँ पर मैंने दो इंच एक्स्ट्रा ले रखा है, तो उसके लिए हम थर्टी टू पर निशान लगाएंगे।
क्योंकि हमें नीचे भी फोल्ड करना है एंड ऊपर सिलाई में भी जाएगा। तो उसके लिए हम इस तरीके से निशान लगा देंगे एंड उसके बाद हमें इसको बिल्कुल सीधा सीधा ही कट करना है, इसमें कुछ भी नहीं करना है। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा फोल्ड फोल्ड करता हुआ कट करेंगे, जिससे कपड़ा बराबर कटे, बिल्कुल भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं हो। आप पूरे निशान लगा कर भी कर सकते हो, पर वो थोड़ा टाइम लेता है, तो आप इस तरीके से भी अच्छे से फोल्ड करते हुए इसको कट कर लोगे। तो यहाँ पर मैंने इसको पूरा कट कर लिया है। कट करने के बाद हमारे पास जितना भी कपड़ा बाकी बचा हुआ है उसका मैं स्लीव्स निकालूंगी। तो स्लीव्स जो रखनी है मुझे वो थ्री फोर्थ रखनी है, तो लगभग सोलह इंच की स्लीव्स मुझे कट करनी है। तो ये इतना कपड़ा है जिसमें ये सोलह इंच आराम से आ जाएगा। तो सबसे पहले इसको हम चार फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे स्लीव्स को, कुछ इस तरीके से पूरा फोल्ड कर देंगे जितना भी कपड़ा है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम साढ़े आठ इंच पे निशान लगा देंगे एंड उसके बाद यहाँ ऊपर से हम नीचे की तरफ लगभग ढाई इंच पे निशान लगाएंगे और इसको हाथों से अच्छे से गोलाई दे देंगे। तो इस तरीके से आप अच्छे से गोलाई दे के हम स्लीव्स का निशान बना लेंगे एंड नीचे की तरफ भी हम यहाँ पर सीधी लाइन खींच देंगे जिससे ये बराबर रहे। एंड नीचे जो हमें रखना है वो हमें टोटल फाइव इंच रखना है एंड एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम सिलाई के लिए। तो यहाँ पर छः इंच पे मैं निशान लगा के इसको इस तरीके से ऊपर तक मिला दूंगी। एंड उसके बाद हमने जहाँ जहाँ पर निशान लगाया है वहाँ से हम इसकी स्लीव्स को कट कर लेंगे। तो अभी हमारी कटिंग हो गई है, अब हम स्टिचिंग करेंगे। तो स्टिचिंग सबसे पहले हम बॉडीज़ की करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले बॉडीज़ का हम नेक कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन इंच का शोल्डर देके नेक को कट कर ले रही हूँ। तो नेक जो है वो मुझे तीन इंच का रखना है। तो सबसे पहले हम आगे और पीछे दोनों का नेक कट कर लेंगे। उसके बाद हम फ्रंट का जो नेक है उसे या फिर थोड़ा हल्का डीप कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले तीन इंच का एक नेक बना ले रही हूँ। तो स्क्वायर बना के हमें हाथों से अच्छे से गोलाई दे देनी है। राउंड नेक बनाना है तो फिर अगर आप किसी शेप में बनाना चाहते हैं तो आप उस शेप में उसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं राउंड नेक बना रही हूँ। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको कट कर दिया है। कट करने के बाद हम इसके बैक पार्ट को हटा देंगे और इसके फ्रंट पार्ट को लेंगे, क्योंकि फ्रंट में हमें नेक को थोड़ी सी डिज़ाइन देनी है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इस तरीके से दो इंच पे एक निशान लगाएंगे एंड इसको हम थोड़ा सा गोलाई देके इस तरीके से कट कर लेंगे। ये हमारा एक डिज़ाइन बन जाएगा। आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे राउंड नेक ही रख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इसको कट कर दिया है। तो इसका जो डिज़ाइन है वो कुछ इस तरीके का आ रहा है, आप देख सकते हो कुछ ऐसा आएगा।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके फ्रंट एंड बैक के शोल्डर को जोड़ लेंगे आपस में। तो इस तरीके से हम इसको रखेंगे, इसके सीधे पार्ट को अंदर की तरफ रख के यहाँ यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। एंड उसके बाद हम इसके नेक की फिनिशिंग करेंगे। उसके लिए मैंने ली हुई है यहाँ पर ये पट्टी। तो ये आपको बायस में कट करनी है, यानी कि तिरछी पट्टी कट करनी है। और इस पट्टी को हम थोड़ा सा स्ट्रेच करते हुए पूरी सिलाई यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको लगानी है। तो यहाँ पर हम इसको इस तरीके से सिलते हुए जाएंगे एंड उसके बाद हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। ये आप देख रहे हो, इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो मैं इतना करके आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी सिलाई लगा ली है एंड सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरीके का आ रहा है। अभी मैंने इसको फोल्ड नहीं किया है, सिर्फ ऊपर ऊपर की सिलाई लगाई है। तो हम इसको कुछ इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। एंड यहाँ पर हमने जहाँ आगे डिज़ाइन बनाई थी उसको हम अच्छे से इस तरीके से निकाल देंगे। उसके बाद हम इस पर अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई को अच्छे से लगा लेंगे। सिलाई को लगाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आप छोटे-छोटे कट लगा लें इसमें। इससे क्या होता है कि कपड़े को हमें पलटने में आसानी हो जाती है और अच्छे से जो हमें राउंड नेक दिया हुआ है वो अच्छे से फिनिशिंग के साथ आ जाता है। कट को आप ध्यान से लगाएं, ये देख लें कि सिलाई ना कटे। तो पूरे में आपको कट लगा के पलटना है एंड उसके बाद हम नीचे की डार्ट को डालेंगे। तो डार्ट बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका मिड सेक्शन को यहाँ पर निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसका जो बीच का पार्ट होगा, यानी कि पहले हम नाप लेंगे, जितना आएगा उसका हाफ करके इसके बीच के पार्ट पे हम निशान को लगा देंगे। एंड उसके बाद जहाँ पर हमने बीच में निशान लगाया है वहाँ पर हम रखेंगे साढ़े तीन इंच और एक तरफ हम जो निशान लगाएंगे वो हम लगाएंगे सात इंच पे एंड दूसरी तरफ एक पे लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर हम लगभग तीन इंच का एक डार्ट बना लेंगे। तो उसके लिए पहले एक लाइन खींच देंगे, ये लाइन हम दोनों तरफ खींचेंगे इस तरीके से। एंड डार्ट में जो हमें फैब्रिक लेना है वो हमें लेना है half half metre, half half inch. तो इस तरीके से हम हाफ हाफ इंच पे निशान लगा के इसको हम सिल लेंगे। तो ये हमें बैक साइड में भी करना है, तो सेम ऐसे ही आप बैक साइड में भी इसका निशान लगा सकते हो एंड उसके बाद इसकी सिलाई लगा सकते हो। तो इतना मैं करके आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसके नेक के फिनिशिंग भी कर ली है और नीचे का जो डार्ट था वो भी मैंने डाल दिया है। तो ये जो है कुछ इस तरीके का आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसकी स्लीव्स को इसमें अटैच करेंगे। पर हम कपड़े को सीधा तरफ रखेंगे एंड स्लीव्स का जो सीधा पार्ट होगा वो हम अंदर की तरफ रखते हुए इस तरीके से सिलाई को लगा लेंगे। इससे क्या होता है कि जब हम पहले इस स्लीव्स को अटैच करके साइड की सिलाई लगाते हैं तो बाद में हमें लूज़ या टाइट करना होता है तो वो आसानी हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से मैं स्लीव्स को जोड़ के आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी स्लीव्स को जोड़ लिया है एंड नीचे की तरफ हम नॉर्मल फोल्ड करके सिलाई को लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारी स्लीव्स जो है यानी बॉडी स्लीव्स सब कुछ तैयार हो गया है। अब हम इसके नीचे के पार्ट को इसमें जॉइंट करेंगे।
तो डार्ट बनाने के बाद इसका जो साइज़ है वो बिल्कुल बराबर आ गया है और जो थोड़ा बहुत भी एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट करके हटा देंगे। तो इसको हम सीधी सिलाई बिल्कुल लगा लेंगे इसमें जोड़ के, इस तरीके से रख के, दोनों के सीधे पार्ट को अंदर रख के एंड इसके ऊपर से हम सिलाई को लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरीके का आएगा। तो मैं सिलाई लगा के आपको दिखाती हूँ। सिलाई को लगाने के बाद हम इसकी साइड की स्टिचिंग भी कर लेंगे। तो साइड की जो स्टिचिंग होगी वो आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो आप जितना ये बॉडीज है सिर्फ इतना ही ऑल ओवर सिल सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर लगभग डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है तो मैं उतनी सिलाई लगा दूंगी। आप जितना भी हाफ इंच, एक इंच, दो इंच जितना भी आपने मार्जिन कर रखा है उतना कपड़ा छोड़ के इस पर हम पूरी इस तरीके से सिलाई को लगा देंगे। एंड ये आप नीचे से भी कर सकते हो, जैसे कि बॉडी से आप थोड़ा और नीचे, जैसे नॉर्मल कुर्तियों में होता है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसको बॉडी से थोड़ा सा नीचे तक का यहाँ तक सिल रखा है, कम से कम आप ऊपर तक भी सिल सकते हो, नीचे तक भी सिल सकते हो। साइड में जो हमने ये कपड़ा रखा हुआ है इसको हम कुछ इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई को लगा देंगे। तो मैं सिलाई लगा के आपको इसका ऑल ओवर लुक दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसकी पूरी जो है सिलाई वो लगा दी है। तो ये जो है कुछ इस तरीके का आ रहा है। साइड में भी मैंने इसकी सिलाई लगा दी है। अभी हमें क्या करना है, साइड में हमें ये कुछ डोरियाँ लगानी है। तो ये डोरियाँ मैंने पहले से बना के रखी हुई हैं। इनका वीडियो मैंने अपलोड किया था अपने चैनल पे, डोरी कैसे बना सकते हो आप, तो अगर आपने नहीं देखा उसे एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। तो एक दो डोरी जो है वो मुझे यहाँ नेक पे लगानी है। नेक पे आप लगा भी सकते हो या फिर आप कोई लूप्स या बटन्स वगैरह लगा लो, पर मुझे यहाँ डोरी लगानी है तो मैं वो यहाँ लगाऊंगी। एंड उसके बाद यहाँ पर दो डोरी मुझे इस साइड लगानी है एंड दो मुझे इस साइड लगानी। आप इसे लूप्स के साथ भी लगा सकते हो या फिर आप इसे ऐसे ही लगा के टेसल्स वगैरह लगा दो, काफ़ी अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पर इसको लूप्स की हेल्प से लगाऊंगी। तो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ इसका जो लुक है कैसा आएगा, या फिर आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो, जैसा भी आपको पसंद हो आप कर सकते हो। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसमें कुछ टेसल्स भी लगा दिए हैं। आप हैंडमेड टेसल्स लगा सकते हो या फिर मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे टेसल्स मिलते हैं, आप उन्हें भी लगा सकते हो। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा एंड मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।